पूर्वे प्रधान मंत्री अटल विहारी बाजपेई की भतीजी कांती देवी मिश्रा ने अपने ही वाड के भाजपा पार्षत को गधा कहा है। प्रधान मंत्री और भारत रत्न अटल विहारी बाजपेई की चौथी पुन्नेती थी इस मौके पर देश भर में उन्हें याद कर स्रध्धांजली दी गई। अटल जी को भाजपाई भूल गये हैं। इसके बाद कांती देवी का दर्ध छलक उठा वे अपने आसू नहीं रोक पाई। ये दुरभागी है जिस विजेपी के लिए उन्होंने जीवन समर्पित कर दिया उस पार्टी की तरब से कोई भी नेता पुसपाँजली अर्पित करने नहीं पहुंचा। ऐसा लगता है कि भाजपाई अटल जी को भूलते जा रहे हैं। उन्होंने कहा कि सबसे पहले वाड पार्षद का कर्तब बनता है कि वे यहां पहुंचें। उन्हों ने कह दिया कि हमारा पार्सद गधा है उसे सिर्फ पैसा कमाने से मतलब है आपको बता दे कि वाट 34 से भाजपा के रवी उर्फ रविनरी सिंग तोमर पार्सद है किसी ने इसका वीडियो सोसल मीडिया पर अपलोड कर दिया हाला कि साम को पार्सद रविन तोमर भी घर पर च्रद्धांजली देने के लिए पहुँचें गौर तलब है कि अटल जी के पैत्रिक निवास पर हर साल सद्धांजली सभा होती है मंगलवार सुबह पूर प्रदार मंत्री के भतीचे दीपक वाजपेई ने घर पर पुस्पांजली अर्पित करने का कारिक्रम आयो पहुचें उन्हें पुश पर पित कर शद्धांजली अर्पित की कॉंग्रेसियों ने इसका वीडियो सोसल मीडिया पर पोस्ट किया तो भाजपा की नेताओं की नीत खुली इसके बाद वहाँ भाजपाईयों का पहुचना सुरू हुआ बज़े यही है कि हमारा पारसत गधा है बस हमारा महले का पारसत गधा है लिख दो हमें कोई चिंता नहीं है उसको पैसे कमाने के सिवाए कुछ नहीं दिखता बस पारसत जी बस उसका करतावे इस गली से बोर्ड मेले है इस महले से बोर्ड मेले है इस सीट से बोर्ड मेले त्युर्ण है